Hi and welcome to my channel ARK:The Flavours of Life. आज मैं अपने गार्डन के एक ऐसे प्लांट से आपको मिलवाने जा रही हूँ जिसको हम MORINGA, सहजन या मिरेकल ट्री के नाम से जानते हैं। ये एक बहुत ही चमत्कारी पौधा है जो सदियों से हमारे भारत में आयुर्वेद में बहुत सारी दवाइयों के दवाइयों में इस्तेमाल किया जाता है। जिस तरह नीम का हर हिस्सा कीमती होता है, उसी तरह इस पौधे की छाल, पत्ती, बीज, गोंद, यहाँ तक कि जड़ भी अनेक तरह की आयुर्वेदिक दवाइयों के बनाने के काम में आती है। इसके फ़ायदे तो मैं एक एक करके आपको बताती रहूँगी, लेकिन पहले जानते हैं इसको लगाया किस तरह जाता है। बीज से तो इसको आसानी से लगाया जा सकता है, लेकिन इसकी मोटी-मोटी टहनियाँ भी हम, जैसे देखिए ये तो थोड़ा पतली मैं लगा के आपको दिखा रही हूँ, मोटी से मोटी टहनी भी हम इसकी आसानी से लगा सकते हैं। आप इसको बरसात के महीने में या अप्रैल से लेकर अगस्त तक, अगस्त सितंबर तक आप इसको आसानी से लगा सकते हैं। आप इसको अपने घर के आंगन में, पार्क में और कहीं भी लगा सकते हैं। इस तरह की टहनी ले लीजिए और उसको कम से कम एक बारिश तक आप इसको ज़मीन में गड़ा दीजिए। डिपेंड करता है कि आपने कितनी मोटी टहनी ली है, इस तरह से हम उसको लगा सकते हैं। तो ये देखिए, ये तो मैंने मिट्टी में लगाया है और ये मैंने मई के महीने में इसको एक गमले में लगाया था और मैं देखिए इतनी मोटी टहनी इसकी लगाई थी और गर्मी बहुत ज़्यादा थी उस समय, मुझे उम्मीद नहीं थी कि ये पौधा जो है मेरे गमले में सर्वाइव कर जाएगा, लेकिन देखिए ये आसानी से इसमें जो है कोपलें निकली और ये बड़ा सा पौधा मेरे घर में लग चुका है। अभी मैं धूप में इसको रखा है, वीडियो बनाने के लिए मैं इसको इस साइड पे लाई हूँ, थोड़ा सा इसकी पत्तियाँ मुरझा रही हैं, अदरवाइज़ आप इसकी मोटाई का मेरे हाथ से अंदाज़ा लगा सकते हैं ये कितना मोटा है और ये आसानी से इस गमले में लग गया है। अभी तो इसके लिए गमला ठीक है, लेकिन अगले साल मैं इसको बड़े गमले में रिपोर्ट करूँगी और ये आसानी से जो है अपनी ग्रोथ बहुत जल्दी दिखाता है। और इसी के साथ सेम मैंने मिट्टी में लगाया था, उसने तो वो एक बड़े पेड़ का आकार ले लिया है। अब बात करते हैं इसमें किस तरह के फ़ायदे हमें इसे लगाने से हो सकते हैं। MORINGA में कहा जाता है कि 46 टाइप के एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। अब एंटीऑक्सीडेंट होते क्या हैं? एंटीऑक्सीडेंट ऐसे सब्सटेंस है जो हमारी बॉडी में जो सेल्स हैं उनको फ्री रेडिकल से होने वाले डैमेज से प्रोटेक्ट करते हैं। सामान्य भाषा में अगर हम कहें तो हमारे शरीर की बीमारियों से रक्षा करते हैं। तो इसमें 46 तरह के एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। इसमें 4 गुना ज़्यादा पोटेशियम होता है दूध के मुकाबले और 7 टाइम्स जो है विटामिन सी होता है ऑरेंज के मुकाबले और 25 गुना ज़्यादा आयरन होता है पालक के मुकाबले। तो सोचिए आप, ये कितना अच्छा और कितना उपयोगी पौधा है हमारे जीवन में, अगर हम इसको अपने दिनचर्या में, दैनिक उसमें इस्तेमाल में लाना शुरू कर दें। MORINGA या सहजन की पत्तियों का प्रयोग, उनकी फलियों का प्रयोग हमारे यहाँ सदियों से आयुर्वेद में चला आ रहा है। साउथ में तो लगभग ये कहा जाता है कि हर घर में इसका एक पेड़ होता है। जैसे नारियल का पेड़ वो लगाते हैं, उस तरह से पेड़ ये लगाते हैं। और जैसे हमने सुन ही रखा है कि इसकी फलियां, जिसे हम ड्रम स्टिक भी कहते हैं सहजन, सांबर में और बहुत सारी चीज़ों में वो सब्ज़ी के तौर पर भी इस्तेमाल करते हैं। ये बहुत सारी बीमारियों को हमारे शरीर से दूर करता है। आर्थराइटिस के लिए अच्छा है, कोलेस्ट्रॉल के लिए अच्छा है, बीपी और डायबिटीज़ के लिए भी ये बहुत अच्छा है। इसके गुण मैं मुझसे ज़्यादा जानने से अच्छा आप गूगल में सर्च कर सकते हैं और आपको पता चलेगा कि ये कितना औषधि और चमत्कारी पौधा है। उपयोग कैसे करें? तो आप इसकी MORINGA TEA पत्तियों को उबाल करके, उसको छान करके, शहद डाल करके आप इसकी चाय बना करके पी सकते हैं। एक तरीका तो ये है कि आप पत्तियों को इस तरह कंज्यूम कर सकते हैं। दूसरा, आप इसकी पत्तियों की सब्ज़ी बना करके, जैसे मेथी की सब्ज़ी बनती है, उस तरह से आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके परिवार में कोई डायबिटिक है या भगवान न करे किसी को कोई बीमारी हो, लेकिन अगर कोई है तो आप उसको ये सब्ज़ी दे सकते हैं। लेकिन उसके पहले मैं आपको सलाह दूँगी कि आप अपने डॉक्टर से ज़रूर इसके लिए सलाह ले लें, उसके बाद ही आप इसका उपयोग करें। आप इसको दाल के साथ भी, चना दाल के साथ, मलका की दाल के साथ इस तरह से बना करके एक मुट्ठी आप दाल के साथ इसको डाल करके, जैसे हम पालक डालते हैं उस तरह से भी हम इसको बना करके प्रयोग कर सकते हैं। और उबलने के बाद उसको दाल को थोड़ा हल्का सा मैश कर लीजिए और उसके बाद आप इसको चावल के साथ या रोटी फुल्का के साथ आप इसको खा सकते हैं। तो खाने में ये हल्का सा कड़वाहट इसमें आती है, लेकिन एक बार अगर आपका टेस्ट डेवलप हो गया तो आप इसको खाने में अच्छा ही आपको ही लगेगा और सभी इसको खा सकते हैं, छोटे बड़े हर उम्र के इसको खा सकते हैं। इसके अलावा और भी कई तरीके हैं जिस, जिससे आप MORINGA की पत्तियों को अपने इस्तेमाल में ला सकते हैं। एक और तरीका है कि आप इसको चटनी के तौर पर, जैसे आप धनिया की चटनी बनाते हैं उस तरह से नारियल के साथ आप इसकी चटनी बना सकते हैं। वो भी खाने में बहुत टेस्टी लगती है और आप किसी के साथ भी आप इसको खा सकते हैं। आप इसको, इसके पाउडर, पत्तियों को सुखाकर आप इसका पाउडर बना सकते हैं। उस पाउडर में आप आटा गूंद करके PARANTHE बना सकते हैं। उसी पाउडर को आप जो है सॉसेज में, बेक्ड कोई भी आइटम है उसमें डाल सकते हैं, स्मूदी में डाल सकते हैं। आपने स्प्राउटेड बनाए या सैलेड की ड्रेसिंग में हल्का सा आप उसको स्प्रिंकल कर सकते हैं। तो जिस तरह से हम मेथी का पराठा बनाते हैं उस तरह से हम इस PARANTHE को बना करके खा सकते हैं। स्वाद में ये बहुत अच्छा लगता है। इसकी पत्तियों की जो चाय होती है वो काफ़ी महँगी मार्केट में मिलती है और इसकी, अगर हम इसकी पत्तियों का पाउडर बनाकर अपने घर में रख लें और डेली लाइफ में अगर हम एक चम्मच कंज्यूम करें तो हम भविष्य में आने वाली बीमारियों से भी खुद को बचा सकते हैं। MORINGA को एक superfood का दर्जा दिया गया है। अगर आप इसे मिट्टी में लगाते हैं तो ये किसी भी तरह की मिट्टी में लग जाता है। इसे कम पानी की ज़रूरत होती है। तो इतने सारे औषधीय गुणों से भरपूर इस पेड़ को ज़रूर आप अपने घर में लगाइए और इसके गुणों से फ़ायदा उठाइए। Thanks for watching.